पश्चिम दिल्ली के मुंडका में एक warehouse में जो है वो भीषण आग लगी और आग लगने से लाखों रुपए के नुकसान होने की खबर इस समय आ रही है। वीडियो स्टार्ट करें इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हम ट्रेंडिंग न्यूज़ सबसे पहले देते हैं। तो दोस्तों, पश्चिम दिल्ली के मुंडका में जो है वो आग लगी है और लाखों रुपए के जो है वो नुकसान होने की खबर इस समय आ रही है। दमकल विभाग वहाँ पहुँच चुका है और कोशिश हो रही है कि आग पर काबू पा लिया जाए। आप वीडियो में देख सकते हैं कि किस तरह से जो है वो आग लगी है, कितनी तेज़ी से जो है वो ये आग फैल रही है। और दमकल विभाग के अधिकारियों ने हमें जानकारी दी कि इस घटना में किसी के हताहत होने की अभी कोई खबर नहीं है। आग की सूचना मिलते ही दमकल विभाग ने अग्निशामक कई गाड़ियां जो है वो मौके पर रवाना कर दी। दिल्ली अग्निशमन सेवा के निदेशक Atul Garg ने बताया कि रात करीब दस बजकर तेईस मिनट पर आग लगने की सूचना मिली और दमकल की चौंतीस गाड़ियां मौके पर ही रवाना कर दी गई। उन्होंने कहा कि संदेह है कि गोदाम में चिकित्सा उपकरण रखे हुए थे। उन्होंने ये भी बताया कि आग पर काबू पाने के पूरे प्रयास किए जा रहे हैं, साथ ही आग के लगने के कारणों का अभी पता नहीं चल पाया है। बता दें कि इससे पहले भी हाल ही के दिनों में कई बार दिल्ली में आगजनी की घटना हो चुकी है। बीते दिनों दिल्ली की रोहिणी कोर्ट और आर्मी कैंटीन में भी आग लगने की घटना हो चुकी है। वहीं आप स्क्रीन पे देख सकते हैं दोस्तों कि कैसे जो है वो आग ने तेज़ी से लपटे एकदम से फैल गई आग की और बहुत ही घातक रूप ले लिया। अब आगे और जानकारी आनी बाकी है, जैसे ही आएगी हम आपको ज़रूर बताएंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, प्यार दिखाएं अपना। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।